राधे राधे दोस्तों, आज हम आपको सुनाएँगे एक बहन और भाई की कहानी। ऐसी कहानी जो किसी ना किसी घर में हमें देखने को मिल ही जाती है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। एक परिवार था जिसमें माता पिता और उनके दो बच्चे थे। जो बेटा बारह बरस का था और बेटी दस बरस की थी। बेटी का नाम मुनिया और बेटे का नाम राजकुमार था। दोनों बहन भाई हम उम्र थे। थोड़ा ही फासला था कि दो वर्ष का फासला कोई ज़्यादा नहीं होता है, बराबर के से ही होते हैं और आपस में जो जरहबाजी बहन भाइयों में चलती ही है। ऐसी मुनिया और राजकुमार दोनों आपस में बहस कर रहे थे। राजकुमार मुनिया से कह रहा था, लड़कियाँ काम की न काज की, ढाई मन अनाज की। तब मुनिया कहने लगी, क्यों भाई, ऐसा क्यों बोल रहा है? मैं जितना काम करती हूँ ना तो उसका चौथाई भी नहीं करता और ढाई मन अनाज मैं शायद साल भर में भी नहीं खा पाती होंगी। पर तू है ना मोटे पेट वाला, तू ज़रूर हर महीने ढाई मन अनाज खा जाता होगा। और मुनिया अपनी बात कहकर खिलखिलाकर हंसने लगी थी और राजकुमार का मुँह उतर गया था। तभी उसकी माँ वहाँ आ गई और कहने लगी, क्यों मुनिया, क्यों अपने बड़े भाई को ऐसे बहस करती है? कल को ससुराल जाएगी तो क्या हमारी नाक कटाएगी? अब मुनिया कहने लगी, माई ससुराल क्या होता है? उसने बड़ी ही मासूमियत से पूछा था। राजकुमार ने चिढ़ते हुए कहा कि और उसे चिढ़ाते हुए बोला, तेरा असली घर जहाँ तू शादी के बाद जाएगी। तो वह कहने लगी, क्यों माँ, मेरा असली घर तो यही है, मैं और कहाँ जाऊँगी? तब माँ, भाई ये क्या कह रहा है, हैं? माँ तुम इसे समझाती क्यों नहीं हो? ये भैया, क्या यह मेरा घर नहीं है, है? मैं भी तो इसी घर में रहती हूँ, भैया भी इसी घर में रहता है, तो यही तो मेरा असली घर हो गया। जो मुन्नी थी वह थोड़ी ठुनकते हुए कहने लगी। तब उसकी माँ ने भी अपने बेटे का साथ दिया और मुन्नी से कहने लगी, सही तो कह रहा है मेरा राजू, जब थोड़ी बड़ी होगी तो तेरा दूल्हा तुझे ब्याह कर ले जाएगा, फिर जो उसका घर होगा वही तेरा होगा। देख माँ, माँ भी तो लड़का जो था राजू कहने लगा, मुन्नी देख, माँ भी तो शादी से पहले नानी के घर ही रहती थी, पर वो उनका असली घर नहीं था, असली तो ये है। राजकुमार ने अपना ज्ञान बघार दिया। मुनिया सरकारी स्कूल में पढ़ती थी और राजू एक निजी स्कूल में पढ़ता था। राजू का उज्जवल भविष्य बनाना था, इसलिए राजकुमार का स्कूल में जो अंग्रेजी माध्यम से उसका अंग्रेजी माध्यम वाले स्कूल में ही उसका एडमिशन कराया था। मुनिया का क्या था, उसको तो घर गृहस्थी के काम सीखने थे, थोड़ा बहुत पढ़कर शादी कर देनी थी। ज़्यादा पढ़ाई कर लेगी तो लड़कियां तो शादी के लिए लड़का भी नहीं मिलता है, ऐसा ही उसके माँ माँ का जो कहना था। एक बार मुनिया के ताई ताऊ आए थे तो मुनिया ने अपने दिल की बात अपने ताई ताऊ से कह दी थी कि ताऊ जी, मैं भी अंग्रेजी स्कूल में पढ़ना चाहती हूँ। और मुनिया की यह बात सुनकर सारे हंस हंस कर लोट पोट हो गए थे। तब मुनिया की ताई बोली, अरे सुनो, इसकी यह कलेक्टर बनेगी, बन भी गई तो क्या हमारा क्या, कल को अपने घर चली जाएगी। उसके ताऊ ने भी सुर में सुर मिलाया। उसके पिता ने लाचारी जताई कि अब ये समझती नहीं है, पढ़ाओ या ना पढ़ाओ, दहेज तो देना ही पड़ेगा। अब बल्कि ज़्यादा देना पड़ता है जब लड़कियां पढ़ जाती हैं। उसके ताऊ ने भी अपना अनुभव बता दिया। ये सारी बातें मुनिया की समझ से परे थी, पर एक बात से उसे बहुत हैरानी होती, जहाँ वो रह रही है ये उसका घर नहीं है, उसका घर कहीं और है, क्या वो यहाँ मेहमान है? लेकिन सभी यही कहते कि लड़कियों का घर उनकी ससुराल होता है। एक बार मुनिया आंगन में आम के पेड़ लगाना चाहती थी, पर उसके भाई राजू ने आंगन में नीम की छांव चाहता था। सभी ने राजकुमार की समझदारी की तारीफ की और नीम का पेड़ वहां पर लगा दिया। मुनिया घर में सभी काम में अपनी माँ का हाथ बटाती। भाई बस नवाबों की तरह रहता और अपने हाथ से पानी भी नहीं लेता। मुनिया स्कूल जाते जाते कभी मसाला पीसती या आटा गूंदती। मुनिया इस घर की मेहमान थी, पर वह तो सारा काम करती थी। वापस आने पर भी झाड़ू पोछा करती, धुले कपड़े की तह लगाती, भाई के आने का इंतजार करती। मुनिया जल्दी आ जाती थी और उसका भाई स्कूल, जो उसके भाई का दूर था, तो स्कूल बस से आते समय उसे आधा पौना घंटा लग जाता था। राजकुमार से काम करवाया नहीं जाता था, बल्कि जैसे ही वो आता माँ मुनिया को आवाज़ देती, चल मुनिया, ये कपड़ा झाड़ू छोड़कर रोटी सेक दे, राजकुमार आ गया है, भूखा होगा मेरा बच्चा। मुनिया को भाई से कोई जलन नहीं थी, समाज के तौर तरीके वह समझ गई थी। भाई को ताऊ जी और ताई जी सब प्यार करते थे, उसे फिर भी थोड़ी अवहेलना झेलनी पड़ती थी। वह भाई के लिए ताजी फूली रोटी बनाकर उसे खिलाती।
माँ से भी अच्छी रोटी बनाती थी मुनिया। राजकुमार बहन से बहुत प्रेम करता था। धीरे धीरे मुनिया पढ़ाई के साथ साथ घर के काम में भी निपुण हो गई। बढ़ती उम्र के कारण माँ ज़्यादा काम नहीं कर पाती थी। मुनिया झटपट हर काम कर देती थी तो माँ को भी नहीं करने देती थी। माँ सबसे मुनिया की कुशलता का ज़िक्र करती रहती कि मेरी मुनिया बहुत अच्छे काम करती है, बड़ी समझदार हो गई है। अब मुनिया स्नातक कर रही थी, पढ़ने में भी बहुत ही होशियार थी। घर के काम काज में उसका कोई सानी नहीं था। आखिर वो दिन भी आ गया जब मुनिया को उसको अपने घर का पता चलना था। जगन प्रसाद के घर से उसका हाथ मांगा गया। यही वो व्यक्ति था जो उसे उसका घर दिखाएगा। उसके बारे में वो सालों से जो सुनती आ रही थी। जगन प्रसाद का घर खानदानी था। लड़के के दो सगे और दो चचेरे भाई थे। बहनें भी थी, पर वो शादीशुदा थी और अपने अपने ससुराल में रहती थी। दादा दादी जिंदे थे, पिता और चाचा साथ रहते थे। लंबे चौड़े परिवार में बहुत सारे भतीजे भतीजियां भी थे। जगन की नानी भी नाना की मृत्यु के बाद से उन्हीं के साथ रहती थी। जगन की माँ अपनी माँ की इकलौती संतान थी। शादी के बाद मुनिया ससुराल पहुँची तो इतने सारे लोगों को देखा तो सोचा यह सब विवाह में शामिल होने के लिए आए होंगे। लेकिन जब पता चला कि यह सब तो साथ रहते हैं तो मुनिया के तो होश ही उड़ गए। वो तो हमेशा एकल परिवार में रही थी। माँ, बाबूजी, भाई और वो रिश्तेदार आते जाते रहते। भाई बहन अपना अपना दोनों भाई बहनों का कमरा था। किसी के आने जाने पर वो बहुत खुशी खुशी अपना कमरा मेहमानों को दे देते थे। यहाँ पाँच कमरे नीचे थे, बड़ा सा आँगन था, एक और रसोई भंडार घर और तीनों तरफ़ कमरे, दो तरफ़ दो दो और एक तरफ़ तरफ़ जो प्रवेश और एक कमरा था। चारों तरफ़ चौड़ा सा बरामदा था। दो तीन चारपाई पड़ी थी। नहाने के लिए गुसलखाना और शौचालय चार थे, पर पीछे की ओर मुख्य मकान से अलग हटकर थे। ऊपर छत पर पाँच टीन की छत के छोटे छोटे कमरे थे। घर के पाँचों लड़कों के लिए ऐसा लगता था कि बरामदे को पाँच हिस्सों में बांट दिया गया हो। दरवाज़ा किसी में नहीं था, बस मोटे मोटे पर्दे पड़े हुए थे। छत का एक कमरा मुनिया और जग्गू का था।
छह बाई छह का कमरा, अपना सामान उन्हें वहीं रखना था। जिंदगी भर जिस कम अपने घर की बात मुनिया सुनती आई थी, वो यही घर था। घर में दस बच्चे थे, कभी भी कहीं भी आ धमक जाते। जग्गू चाचा की शादी से पहले वो छत वाला कमरा बच्चों का ही था। नीचे कोई न कोई बड़ा उन पर आंखें रखता था और ऊपर से छोटा कमरा उन्हें आज़ादी से शैतानियां करने देता था। चाची यानी मुनिया के आने से बच्चे तो बहुत खुश थे, पर कमरे का अधिकार उनसे छिन जाने के कारण वो दुखी थे। मुनिया जैसे ही मुनिया को इस बात का पता चला, उसने सभी बच्चों के लिए कमरा खोल दिया और अपना बक्सा एक किनारे लगा दिया। वैसे भी कमरा बस रात में सोने के काम आता था। दिन भर तो खाना पीना, घर की सफाई, बर्तन बासन और घर के अन्य काम करने होते थे। सत्ताईस लोगों का परिवार था, दो गाय भी थी। घर का सारा काम बहुएं करती थी। ऐसा नहीं था कि पैसे की कमी हो, पर छुआछूत के कारण कोई बाहर से काम वाला नहीं रखा जाता था। माँ और चाची भी खाने में हाथ बटाती, दो बहुएं खाने में लगती और दो कपड़ों में। घर की लड़कियां साफ सफाई देखती। एक लड़का और नौ लड़कियां थीं। लड़का वही नाजों से पाला जा रहा था, अच्छे प्राइवेट स्कूल में पढ़ता था। माँ और चाची रसोई में काम के लिए नहीं बल्कि सामग्री पर नजर रखने के लिए रहती थी। भंडार गृह की चाबी माँ जी की कमर में लटकी रहती थी। सुबह आटा, दाल, मसाला लोगों के हिसाब से निकाल लिया जाता था। घर शहर से हटकर था तो थोक में आलू प्याज आ जाता था। हरी सब्जियों की कोई कमी ही नहीं थी। रसोई किसी होटल की रसोई से कम नहीं लगती थी। सब्जी काटने, दाल चावल साफ करने का काम सब मिलकर करते थे। माँ जी अपने सामने दाल का छौंक लगवाती और सब्जी का मसाला तीन चार किलो आटा हर वक्त मांडा जाता था। सभी आटे के काम से जी चुराती। मुनिया ने यह शहर आटा मांडने और रोटियां बनाने का जिम्मा ले लिया था। आटा भी माँ जी ही निकाल कर देती थी। मुनिया की पतली पतली नरम नरम रोटियों से घर के बूढ़ों से भी रोटी खाने का चाव पैदा कर दिया था। पतली और मुलायम के कारण सभी पूरी खाते। पहले मोटी और अधपकी रोटी आधी से ज़्यादा फेंक दी जाती थी। माँ जी हैरान थी, रोटी ज़्यादा खा जाने पर आटा कम लग रहा था। सबसे मुश्किल बात तो ये थी कि सारा दिन पचास साठ रोटियां बनाकर भी मुनिया की थाली में कभी पौनी तो कभी आधी रोटी ही आती। इसका कारण ससुराल का नियम था कि सबसे पहले बच्चे खाते, फिर बुजुर्ग और पुरुष, और सबसे अंत में घर की बहुएं। बच्चे बढ़ती उम्र के थे, उनकी खुराक बड़ों से कम नहीं थी। फिर पुरुष मेहनत का काम करते थे, अपना व्यवसाय हो या कुछ भी काम हो, करना तो पड़ता ही था।
बहुओं को खाते खाते कभी रोटी कम तो कभी सब्जी। दिन भर की मेहनत के बाद भी भरपेट खाना नहीं मिलता था और बनाने की सामग्री भी नहीं रहती थी। माँ जी से मांगो तो आंखें टेढ़ी करके देखती थी, इतना तो है और पकाओगी तो बर्बाद होगा, अब है ही कितने खाने को, मिलता कुछ नहीं, बस बातें सुननी पड़ती। मुनिया हैरान होती, बाकी कैसे आधा पेट खाकर काम करती रहती। खाना खाकर सब थोड़ा बहुत आराम करते। एक दिन मुनिया के कमरे में सारे बच्चे सो गए, लेटने की जगह नहीं थी, सो वह अपने सबसे बड़ी जेठानी के कमरे में चली गई। दिन में मर्द खाकर थोड़ा आराम करते, फिर दुकान पर चले जाते। औरतें भी कभी किसी के कमरे में तो कभी किसी के कमरे में बैठ जाती। उस दिन जब मुनिया सबसे बड़ी जेठानी के कमरे में गई तो बड़ी थाली में दिन वाला खाना पड़ा हुआ था। मुनिया को देखते ही वो सफाई देने लगी, अरे ये निगौड़े बच्चे खाते तो हैं ही नहीं, मैं समझती हूँ, फेंको मत, कमरे में धर दो, मैं जैसे तैसे खा लूंगी, नहीं तो कबरी और भूरी को डाल दूंगी। मुनिया ने गहरी सांस भरी और उस दिन वो भूखी ही रह गई थी। बस देखकर कभी जो कचरा भरा है थाली में, माँ हूं ना तो मुझे बुरा लगता है, औरों के लिए तो झूठन है, पर बड़ी जेठानी सफाई पर सफाई दिए जा रही थी। उस दिन मुनिया को समझ आया कि कैसे ये बहुएं कम खाकर भी शांत थीं। सभी के बच्चे कुछ ना कुछ बचा कर रख लेते थे। अब मुनिया को ही कुछ करना होगा, पर क्या? रोटी का आटा तो कटोरी से नाप कर दिया जाता था। जेठानियां तो भूखी नहीं रहती थी, उनके बच्चे तो आधा खाते आधा बचा लेते, इसलिए जेठानियां तो अपना बचा कर रख लेती थी और जब भूख लगती खा लेती। पर इधर बेचारी मुनिया वह सूखा जो सामान आटे का डिब्बे में रखती रहता था, जो था सूखा, करीब दो किलो आटा पूरे डिब्बे में आता था। मुनिया हरदम वो डिब्बा भरकर रखती। जब माँ जी और चाचा चाची पुरुषों के साथ खाने बैठती तो जो पलोथन का आटा वह मांड कर रख लेती और बच्चे और बुजुर्गों के खाने के बाद अगर दाल और सब्जी कम लगती तो उसमें पानी डालकर बढ़ा लेती। इस व्यवस्था से बाकी बहुओं ने भी बच्चों से खाना चुराने की आदत को समाप्त कर दिया था। डर हमेशा बना रहता कि किसी को पता चल गया कि रोटियां और बनती हैं, दाल में पानी डाला जाता है तो गदर हो जाता, पर गलत काम के साथी पक्के होते हैं। अब पांचों बहुओं में अच्छी बनने लगी थी। माँ जी और चाची हैरान थी, बहुओं का एका देखकर हैरान थी। पहले सब एक दूसरे की बुराई करती रहती थी, अब बुराई सुनती भी नहीं थी।
आठ दस साल में सारे बुजुर्ग एक एक करके दुनिया से विदा हो गए। सारे भाई पुश्तैनी व्यापार छोड़कर अपने अपने धंधे और नौकरी में लग गए। सबसे पहले घर छोड़ने वाला मुनिया का पति जग्गू प्रसाद ही था। मुनिया के दो बच्चे थे, एक लड़का मनोज और एक लड़की आशा। बीवी बच्चों को छोड़कर वह शहर चला गया था और अकाउंटेंट था। बाबूजी की मृत्यु के बाद भाइयों को भी उसे ज़्यादा हिस्सा देना पसंद नहीं था। जग्गू अकाउंटेंट था तो अकाउंट का महारथी था। उसके पिता यह बात जानते थे, इसलिए उसे बाकियों से ज़्यादा देते। जग्गू को नौकरी मिलने में दिक्कत नहीं हुई। मुनिया ने रसोई कुशलता पूर्वक संभाल रखी थी तो कोई भी नहीं चाहता था मुनिया जग्गू के साथ जाए। जग्गू भी लोकाचार के कारण मुनिया और दोनों बच्चों को माँ और भाभियों के पास छोड़कर नौकरी पर निकल गया। छुट्टियों में आता रहता। छह सात साल बाद माँ भी नहीं रही, वह भी स्वर्गवास हो गई। भाइयों ने पुश्तैनी जायदाद बेचकर शहर में बसना चाहा। तब तक मुनिया का बेटा मनोज नौवीं कक्षा में आ गया था और आशा सातवीं में थी। उनका शहर के स्कूल में पढ़ने का सपना साकार होने वाला था। मुनिया भी खुश थी। जन्म से जिस अपने घर की बात सुन रही थी, वो शायद यही होगा। जग्गू एक दो कमरे के किराए के मकान में रहता था। उसकी हर चीज व्यवस्थित थी। अकाउंटेंट में काम अकाउंट में काम से जो शांति चाहिए सभी के आने पर जग्गू खुश तो था, पर उसे लग रहा था कि उसका घर अव्यवस्थित हो गया है। हाँ, सही सुना, उसका घर। सालों से जग्गू इस घर में अकेला रह रहा था। एक एक चीज जगह पर होती थी, चीजों को हिलाने वाला कोई नहीं था। पर अब दो बढ़ते हुए बच्चों ने पढ़ाई लिखाई के लिए हजारों चीजें चाहिए होती थी। जल्दबाजी में सामान यहाँ वहाँ रख दिया जाता था। पुश्तैनी मकान बड़ा और हवेली नुमा था। छोटे छोटे दो कमरे में व्यवस्थित होने से मनोज और आशा को बहुत दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा था। मुनिया सारा दिन घर की सफाई में लगी रहती, फिर भी जग्गू घर आते ही तमाम कमियां निकाल देता। एक कमरे बच्चों के सोने के लिए था तो दूसरा बैठक था। मुनिया और जग्गू रात में बैठक में ही सो जाते। पुश्तैनी घर का बिकना और सभी को उनका हिस्सा मिलने में दस साल लग गए। कई दावेदार हों तो अदालत को बीच में लाना ही पड़ता है। अदालत से मुकदमे को पूरी तरह से साफ होने में दस साल लग गए। जग्गू के बड़े भाई ने बड़े होने का फर्ज निभाया और सभी को मिलकर सहमत होने के लिए समझाया। दस साल में वकीलों पर बेवजह रुपया खर्च करके सभी को सीख मिल गई थी। पैसा मिलने तक मनोज, जो मुनिया का बेटा था, नौकरी करने लगा था और आशा जो बीए कर रही थी और विवाह योग्य हो गई थी। मिले हुए पैसों से अपना मकान और आशा की शादी करना ही मुख्य काम थे। बाप बेटे ने मिलकर तीन कमरों का फ्लैट लेना ही तय कर दिया था, जिसे टू बी एच के कहते हैं आजकल। जमीन से लेकर मकान कौन बनाता है? फिर बड़े शहरों में सोसाइटी में फ्लैट होना से सुविधाएं भी होती हैं, सुरक्षा भी। मुनिया की राय सलाह की जरूरत ही नहीं पड़ी, वैसे भी उसे हामी ही भरनी थी। बाप बेटे ने कहा क्या होगा, तय किया। आशा की शादी फ्लैट से हुई। फ्लैट नया था, तीसरी मंजिल पर था। मुनिया मन मार कर रह गई। अपने घर से उसे ज्यादा कुछ नहीं, बस स्नान घर से एक टब चाहिए था। दबी ढकी जवान में एक बार कहा तो जग्गू और मनोज दोनों ही हंसने लगे। समय और जगह का जो कहने लगे कि अपव्यय कहा और कुछ हुआ भी नहीं। बुढ़ापे में टब के चाव की खबर हर जगह फैल गई। कभी किसी से मिलना होता तो टब वाली बात जरूर होती। यह भी मुनिया का घर नहीं था। वो घर जिसे वो बचपन से ढूंढ रही थी, जहाँ चीजें उसके हिसाब से भी हों, सब कुछ उसके हिसाब से हो, ऐसा ही तो वो सोचती थी, लेकिन सोचती भी नहीं थी। बचपन से, बचपन में ऐसे ही घर के किसी सामान की खरीदारी में उसकी राय नहीं मांगी जाती थी। हरदम यही कहा जाता, जब अपने घर जाना तब करना। उसी घर की तलाश में मुनिया का तीन चौथाई जीवन निकल गया था। आशा की शादी के बाद सभी मनोज के विवाह के लिए जोर देने लगे। बहू आएगी तो काम में हाथ बटाएगी। मुनिया तो अपनी सास की बहुत सेवा करती थी। फिर ददिया सास, चाची सास, नानी सास, चार जेठानियां सभी के लिए भाग भाग कर काम करती थी। कहीं ना कहीं अपनी बहू के लिए भी मुनिया यही सोचती थी, बहू आएगी तो सारा घर संभाल लेगी। बड़ी जेठानी के रिश्ते में एक सुंदर सलोनी लड़की मिल गई। जान पहचान होने से चट मंगनी पट ब्याह हो गया। मुनिया को फटाफट काम की आदत थी। थोड़े दिन बहू नई नवेली रही, फिर हनीमून के बाद नौकरी चाकरी। बहू मुनिया कहने लगी, आज की लड़की थी, बहू तो आजकल की लड़की थी, तो काम भी करती थी, चार पैसे कमाती भी थी। ससुर उस पर निछावर थे। मुनिया जहाँ तीन का खाना बनाती थी, अब वहीं बहू का भी बनाने लगी थी। अपने मन से बहू को जो कह दे, जो अपने मन से बहू कर दे वही ठीक, नहीं तो मुनिया को खुद ही सारा काम करना पड़ता था।
बहू के आने के बाद उसके घर में तब भी कोई सुनवाई नहीं थी। दो पोते हो गए। बच्चा पैदा करने की छुट्टी मिलती थी तो बहू काम वापस फिर काम पर चली जाती। दोनों पोतों को मुनिया बड़े चाव से पाल रही थी। उनका स्कूल जाना आना, उनका गृह कार्य करवाना, नहलाना सभी कुछ। जग्गू भी अब रिटायर हो गया था, उसकी रिटायरमेंट हो गई थी, पर घर पर कुछ काम करने की आदत ही नहीं थी तो मुनिया का काम और बढ़ गया। थोड़े दिनों से जग्गू की तबीयत कुछ ठीक नहीं रहती थी। हल्का बुखार बना रहता था, खाना भी ठीक से नहीं खाता। जग्गू का पेट शुरू से ही कमजोर था। सालों अकेले रहने और बाहर का खाने से पेट ज़्यादा कमजोर हो गया था। डॉक्टर को दिखाने पर पता चला पेट का कैंसर है। इलाज और खर्च का पता किया तो ऑपरेशन के दो रोज पहले ही जग्गू इस दुनिया से विदा हो गया। मुनिया सबके रहते बेसहारा हो गई। भारत में पति का यही महत्व है। पत्नी से प्यार हो ना हो, पर पति के रहते पत्नी का मान सम्मान रहता है। भाई राजकुमार परिवार के साथ आया था। एक ही बेटा था, बाहर पढ़ाई करता था भाई का। भाई ने कहा कि थोड़े दिन मायके रह लो, पर मुनिया नहीं मानी, बोली साल भर कहीं ना कहीं जाएंगे। साल भर में भाई भी नहीं नहीं रहा और पोते बड़े हो रहे थे। भाई की भी मृत्यु हो गई थी। घर में दो कमरे और एक बैठक थी। पोते और दादी एक कमरे में सोते। जब से जग्गू की मृत्यु हुई थी, उससे पहले वो छोटे थे, कभी माँ बाप के साथ तो कभी दादा दादी के साथ सो जाते। मनोज और उसकी पत्नी दूसरे कमरे में सोते थे। लड़के बड़े हो गए तो बिस्तर पर ज्यादा जगह चाहिए थी। हाथ पैर दादी के ऊपर रख देते तो मुनिया की सांस घुटने लगती। वह उठकर बैठक में कालीन पर सो जाती। दो तीन बार बहू ने देखा तो उसने मुनिया का गद्दा कालीन पर ही लगाना शुरू कर दिया। मनोज कुछ कहता उससे पहले ही कह दिया, बच्चे रात बिरात पढ़ते हैं और अम्मा जी सीधे कालीन पर लेट जाती हैं। मैं तो गद्दा बिछा देती हूँ, जिंदगी भर तो जमीन पर ही सोई हैं, अब क्या समस्या हो सकती है। माँ को शांत देखकर मनोज चुप रह गया, पर मुनिया को लगा उसे अंदर तक किसी ने चीर दिया है। अपनी नम्रता के कारण वो बिना झगड़े करे बैठक की कालीन पर सोती और बहू बजाय इस बात का पश्चाताप करे इसे ही नियम बना रही थी। जिसे अपने घर का उसे इंतजार था वो कभी पूरा नहीं हो सका। इस घटना का ऐसा आघात लगा कि दूसरे दिन मुनिया सबके सोते ही कुछ छुट्टे पैसे लेकर लेकर जो निकल ली। अपना मोबाइल, गहने, जेवर भी सब छोड़ दिए। बस सोच लिया गंगा मैया की गोद में आश्रय ले लेगी। फिर पति, भाई माँ बाप सबसे मिलेगी और कहेगी, किसे तुम मेरा घर कहते थे? मैं तो हर घर में बस काम करने वाली बाई थी। बस अड्डे पर पहुँची तो वहाँ पर जो एक बस खड़ी थी, उसने अपने घर की भाभी भाई के गुजर जाने के बाद से अमेरिका में बेटे के साथ उसकी भाभी रहती थी। सात साल गुजर गए थे, मकान खाली पड़ा था। भाभी तुरंत बेचने को राजी नहीं थी। एक बार जो अमेरिका गई तो सात साल भी लौट नहीं पाई थी। पूरे परिवार के आने जाने में ही आठ दस लाख लग जाते, उससे दुगने के करीब घर की कीमत होती। पड़ोस में अरोड़ा साहब रहते थे, वहीं देखभाल करते थे। जग्गू के न रहने पर भाई बार बार आने का बुलावा भेज चुका था। सामने बस को खड़ी देखकर अनदेखा मुनिया नहीं कर सकी और सोचा, चलो एक बार पैर फिराऊं, हरिद्वार उसके बाद जाऊँगी। पैसे दे के बस एक टिकट के पैसे थे। सोचा बस हरिद्वार के लायक पैसे मिले लिए थे। वापस बेटा बहू के घर जाने का विकल्प नहीं था। बाद में पैसे नहीं मिले तो किसी गाड़ी के आगे लेट जाऊँगी, पर वापस घर नहीं जाऊँगी। अपने मन में निर्णय कर लिया था। बिना सोचे वह उस बस में बैठ गई। रात की बस थी, सुबह सुबह पहुँच गई। मुनिया के पास घर जाने तक के पैसे नहीं थे। बस अड्डे से घर कोई ढाई तीन किलोमीटर था। मुनिया पौ फटते ही पैदल ही घर की तरफ़ चल पड़ी। कोई घंटा भर लगा होगा। जैसे तैसे घर के करीब पहुँच रही थी, वैसे वैसे बचपन की यादें लौट रही थी और पैरों में पंख लग रहे थे। घर वैसा ही था, बस सब जगह से थोड़ा थोड़ा दरक रहा था। मुनिया ने सदर दरवाज़ा खोला तो ची ची की तेज आवाज़ करता हुआ खुलने लगा। मुख्य दरवाजे पर ताला नहीं लगा था। बगल से तुरंत एक रौबदार आवाज़ सुनाई दी, कौन गेट खोल रहा है? अरोड़ा जी का बेटा था। वो मुनिया को नहीं पहचानता था, पर मुनिया उसे पहचान गई थी और कहने लगे, अरे चीकू, मैं मुनिया बुआ। मुनिया ने उसे घर के नाम से बुलाया। तब तक अरोड़ा जी भी बाहर आ गए। अस्सी बरस की उम्र रही होगी उनकी, लेकिन आराम से चल कर आ गए थे। पिताजी को वो पिता समान मानते थे, इसलिए मुनिया उनकी मुँह बोली बहन थी। मुनिया लिपट कर उनसे रोने लगी। चीकू ने ताले खोले, सब मुनिया को अपने घर बुला रहे थे, पर मुनिया ने अभी अपना प्लान नहीं बदला था। वो एक दो दिन रहकर हरिद्वार निकलने की सोच रही थी। मोह माया के बंधन में बंधना नहीं चाहती थी। घर में घुसकर देखा, पूरा घर धूल मिट्टी से भरा था। छत का पलस्तर भी कहीं कहीं गिर गया था।
नल में पानी नहीं आ रहा था। मुनिया ने हेडपंप चलाया, पहले बहुत कैड़ा चला, फिर थोड़ा ठीक हुआ। पानी भी निकलने लगा। साफ तो नहीं था, पर घर की धुलाई के लिए ठीक था। चीकू चाय नाश्ते लेकर आ गया था। आलू के पराठे, आम का अचार खाकर खा पी कर मुनिया ने घर का मुआयना किया। रसोई में सब सामान, दाल, चावल, नमक, हल्दी सब था। नीम की पत्तियां डली थी। भाभी ने माँ की तरह ही सब सामान रखा था। अलमारी की चाबी टूटी केतली में ही थी। सब कुछ वैसा ही था जैसा उसके बचपन में था। अलमारी खोलते ही मुनिया की याद पुरानी यादों में खो गई। घर भी मुनिया की तरह अकेला थका हारा लग रहा था। मुनिया जोर जोर से रोने लगी। आधा घंटा रोकर दिल का बोझ कम हो गया। गैस के सिलेंडर में गैस थी। चावल दाल दिन के खाने के लिए बना लिया। ना जाने ऐसा स्वाद कभी नहीं आया था। खाने के बाद सोचा, पता नहीं मनोज उसे ढूंढ भी रहा होगा या नहीं। सालों से माँ बेटे में कम ही बात होती थी, न साथ खाना न पीना, उनकी अपनी दिनचर्या थी। खैर, मुनिया को अब किसी की कुछ परवाह नहीं थी, केवल पैसे की आवश्यकता थी। अलमारी में जरूरत भर के पैसे भी थे, मंदिर के पैसे भी थे। अगले दिन गुप्ता जी के बेटे को लेकर आ गए। मुनिया, हमारा पोता पांचवी में है, गणित पढ़ा देना। हाँ, पैसे लेने होंगे। मुनिया गणित में बहुत अच्छी थी। दसवीं में पूरे सौ में से सौ आए थे। गुप्ता जी को यह बात याद थी। मुनिया नीचे का घर साफ करके छत पर आई, छत की सफाई करी। भारत का नक्शा चमक कर निकल आया। मुनिया ने बारहवीं में भूगोल लिया था और भारत का नक्शा रटा होना चाहिए था। बस यही सोचकर खुली छत पर नक्शा बना दिया था और पेंट से रंग दिया था। मुनिया को एक एक प्रदेश का पूरा ज्ञान था। इस बात पर बाबूजी ने खूब सुनाया कि छत गंदी कर दी, पैसा बर्बाद कर दिया, यह सब अपने घर जाकर करना। माँ ने बाबूजी को रोका, पर वो किसी की कहाँ सुनते थे। उसी समय गणेश मास्टर की दुकान में काम मांग लाई थी और ब्लाउज में हुक बटन टांगना और साड़ी की फॉल, महीने में अच्छी कमाई हो जाती थी। यह काम मुनिया करती रही अपनी शादी तक और सारे पैसे बाबूजी को दे दिए। उसने ट्यूशन और इन सब काम में इतना बचा लिया था कि एक हल्का सेट आज गया। जग्गू के घर वालों को दो सेट की डिमांड थी। बाबूजी अड़ रहे थे। माँ ने कहा, मुनिया की कमाई इसी के पास रहे, तुम एक सेट दे रहे थे, एक और दे दो, दूसरा मुनिया के पैसे से ले लो। बाद में बाबूजी इस बात को लेकर बहुत भावुक हो गए थे।
मुनिया बाजार गई कुछ सामान लेने और देखने, अगर गणेश मास्टर जी हों तो कुछ काम मिल जाए। जितने दिन यहाँ है उतने दिन खाना खर्चा निकल जाए। अब सिर्फ अपने लिए बनाना था और उसने वो सब्जी ली जो वो पसंद करती थी। फिर क्योंकि बाकी लोग उसे खाते नहीं थे, इसलिए कभी बना नहीं पाई। सबके मन का पकाने के बावजूद अपने मन का कभी नहीं पका पाई। गणेश टेलर दुकान पर ही था। उसने मुनिया को दूर से ही पहचान लिया। मुनिया, आज भी ग्राहक पूछते हैं, इतनी सफाई से काम चल रहे हैं, वाला काल जो इतनी सफाई से काम करता था वह वाला कारीगर कहाँ गया? मुनिया ने कहा, चाचा अगर भरोसा हो तो थोड़ा काम दे दो, मैं परख लूंगी मुझे अभी भी मुझ में काबिलियत है या नहीं। गणेश ने कहा, अरे क्यों नहीं बेटा, क्या तुम यही हो? लो चार साड़ियाँ फॉल के लिए। मुनिया ने लपक कर ले ली। कब तक देनी है? तो गणेश मास्टर ने कहा, दो दिन में दे देना। और गणेश ने हामी भरते हुए सिर हिला दिया। घर में मिले पैसे से मुनिया ने लाल साग और बन करेला लिया और शाम का खाना तय हो गया था। बस रोज के कमाने खाने में महीना गुजर गया। मुनिया गंगा जी को रोज याद करती और कहती, बस हमारा घर थोड़ा ठीक हो जाए मैया, बस तभी आ जाऊंगी। एक दिन कुंडी खटकी, अड़ोसी पड़ोसी दिन रात आते रहते थे। मुनिया ने जैसे दरवाजा खोला, सामने मनोज खड़ा था अपने परिवार के साथ। मनोज लिपट कर जोर जोर से रोने लगा। पोते भी रो रहे थे। दादी हम कालीन पर सोएंगे, तुम घर आ जाओ। भाई के बेटे को अरोड़ा जी ने खबर कर दी थी। उसने कुछ नहीं कहा, कहीं भुआ बुरा ना मान जाए। मनोज जब हर जगह ढूंढ कर हार गया तो सभी रिश्तेदारों को एक एक कर खबर करी कि माँ नाराज होकर कहीं चली गई है। जब गुड्डन को बताया तो उसने मनोज को पूरी बात बताई, बुआ तो घर पर रह रही है, घर की काया पलट कर दी है। कई गुंडे घर पर कब्जा करना चाह रहे थे, बुआ के कारण दुबक गए हैं। बुआ मोहल्ले में बहुत ही लोकप्रिय है। मनोज ने कहा, गुड्डन बहुत खुश है तुम्हारे रहने से, अब बताओ कैसे माफी दोगी हम सबको? पोते और बहुओं को और बेटे को देखकर मुनिया स्वयं ही लज्जित हो रही थी, कैसे ऐसा निर्णय ले ली। फिर भी मनोज को बोली, मैं बचपन से इसे ही अपना घर कहती थी, तो अब मैं यहीं रहूंगी, तुम लोग आते रहना। अब सब कहते हैं ये मुनिया का घर है। गुड्डन को कह देना जब तक हाथ पैर में दम रहेगा घर की रक्षा करती रहूंगी। अब मेरा घर मिल गया है, अब मैं कहीं नहीं जाऊंगी।
इसलिए एक बेटी को उसका घर मिल गया। दोस्तों, हमारे समाज में बेटी घर कौन सा होता है? मायके में कहते हैं ससुराल जाओ, वहाँ तुम्हारा घर है, और ससुराल वाले कहते हैं मायके जाओ, वहाँ तुम्हारा घर है। आज तक यह समझ नहीं आया कि बेटी का घर कौन सा होता है। दोस्तों, अगर आपको हमारी कहानी पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। राधे राधे।